हेलो दोस्तों, मैं अमृत आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके इस यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों लास्ट वीडियो में हम लोगों ने divisibility rule को शुरू किया था, जो कि number system के अंतर्गत आता है। दोस्तों देखिए, अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है ना, तो चैनल के वीडियो लिस्ट में जाकर आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं। और दूसरी बात, मैं इस वीडियो के DESCRIPTION में उस वीडियो का लिंक डाल दूंगा। दोस्तों लास्ट वीडियो में हम लोगों ने क्या देखा था, मैं थोड़ा सा एक मिनट में बता देता हूँ। उस वीडियो में हम लोगों ने divisibility rule of two three four five six, इसी तरीके से हम लोगों ने बहुत सारे divisibility rule को देखा। दोस्तों वैसे तो बचपन में हम लोगों ने उन divisibility rule को देख चुका था, लेकिन उस वीडियो में हम लोगों ने बहुत सारे ऐसे divisibility rule को देखा जो कि हम लोगों ने बचपन में नहीं देखा था। उसी तरीके से आज के इस वीडियो में जो है हम लोग कुछ ऐसे क्वेश्चंस को देखने वाले हैं जिसका कि कॉन्सेप्ट जो है हम लोगों ने बचपन में देखा है, लेकिन कॉन्सेप्ट ही देखा है, उसके अलावा उससे रिलेटेड क्या क्वेश्चन बन सकता था वो आज हम लोग जानेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों बिना देर के शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो दोस्तों
आज हम बात करने वाले हैं SSC CGL के BEST PRACTICE SET के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की है। जैसा कि दोस्तों आप सभी देख सकते हैं, चक्षु प्रकाशन की है शानदार प्रैक्टिस सेट, जिसके अंतर्गत SSC CGL के पूरे सिलेबस को यानी कि रीजनिंग, मैथ्स, जीके, जीएस और English को कवर किया गया है। दोस्तों इस प्रैक्टिस सेट की सबसे खास बात यह है कि इस प्रैक्टिस सेट में क्वेश्चन को इस तरीके से एडजस्ट किया गया है कि इसे सॉल्व करने के बाद आपका कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में नहीं बचने वाला। और हाँ दोस्तों, अगर प्रैक्टिस करने के दरमियान आपसे कोई भी क्वेश्चन फंस जाता है तो उसके लिए लास्ट में सॉल्यूशन दिया गया है, जिसे देखकर आप सीख सकते हैं कि इस क्वेश्चन को किस तरीके से बनाना था। इस प्रैक्टिस सेट में जो भी सवाल उपलब्ध कराए गए हैं उसकी मदद से आप अपने SSC CGL के एग्जाम में 95% तक स्कोर कर सकते हैं। तो दोस्तों देर किस बात की, जल्दी से DESCRIPTION में दिए लिंक से इस प्रैक्टिस सेट को ऑर्डर करें और अपनी तैयारी शुरू करें।
तो दोस्तों देखिए, divisibility rule जो हम लोगों ने पहले पढ़ा लास्ट वीडियो में, और आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं उसको अच्छा से समझने का, ठीक है, अच्छा से समझने का मतलब क्या है ना, लगेगा पहले ना कि बहुत हल्का चीज़ है, लेकिन वो हल्का चीज़ है नहीं। हम लोगों ने बचपन में एक चीज़ देखा है, यहाँ पर इस तरीके से डिवाइजर, डिविडेंड, क्वोशेंट, रिमाइंडर, ये चीज़ हम लोगों ने बचपन में देखा है। ये देखा तो है, और इसका डिविडेंड, डिवाइजर, क्वोशेंट और रिमाइंडर का क्या रिलेशन है वो भी हम लोग देख लेते हैं। वैसे तो बचपन में ही देखे थे, ठीक है, फिर भी dividend equals to divisor multiply quotient plus remainder.
देखिए ये एक रिलेशन है, इसी रिलेशन को आज हम लोग जो है पूरे क्वेश्चन में चिपकाने वाले हैं। क्वेश्चन में चिपका कर सारे क्वेश्चन को ऐसा उखाड़ेंगे कि एग्जाम में एक भी क्वेश्चन बचेगा नहीं, ठीक है। देखिए यही एक कॉन्सेप्ट आज के इस वीडियो में लगने वाला है और इसी कॉन्सेप्ट से सारा सवाल सॉल्व होने वाला है। तो चलिए आज जो है इस कॉन्सेप्ट को चिपकाते हुए बहुत सारा क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं। चलिए क्वेश्चंस लिख लेते हैं पहले। दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है, in a division sum the divisor is 10 times the quotient and 5 times the remainder. जो डिवाइजर है, पहला नंबर को बनाने का तरीका देखिए, सबसे पहले ना हम लोग देखते हैं कि बोल क्या रहा है। बोल रहा है ना जो डिवाइजर है वो डिवाइजर जो है 10 टाइम्स क्वोशेंट के, 10 टाइम्स क्वोशेंट के, और जो डिवाइजर है वो 5 टाइम्स रिमाइंडर के, 5 टाइम्स रिमाइंडर के। If the remainder is 48, अगर रिमाइंडर 48 है, अगर रिमाइंडर 48 है तो डिवाइजर कितना हो जाएगा 240। अगर यहाँ से डिवाइजर जो है 240 निकल गया, इसी को अगर हम लोग इसमें पुट कर दें तो ये क्या हो जाएगा हमारा 240 इक्वल्स टू 10 मल्टीप्लाई क्वोशेंट, तो क्वोशेंट का वैल्यू 24 आ गया, 24 हो गया। हम लोगों से डिविडेंड का वैल्यू मांग रहा है तो डिविडेंड क्या हो जाएगा, डिविडेंड क्या हो जाएगा, डिविडेंड हो जाएगा हमारा divisor multiply quotient plus remainder. Divisor, divisor का वैल्यू 240, क्वोशेंट का वैल्यू 24 प्लस, प्लस क्या 48, 48, चौबीस गुना चौबीस पाँच सौ छिहत्तर, पाँच सौ छिहत्तर पर जीरो प्लस फोर्टी एट, यहाँ पर हो जाएगा आठ छः चार दस आठ फाइव एट जीरो एट। यही हमारा क्वेश्चन का सॉल्यूशन हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए बनाने का तरीका क्या है, बहुत आसान है। क्वेश्चन जिस तरीके से बोल रहा है उसी तरीके से सॉल्यूशन करते चले जाना है। क्वेश्चन कह रहा है ना कि डिवाइजर जो है, डिवाइजर जो है 10 गुना है क्वोशेंट के, लिख दिए, and 5 times the remainder. यहाँ पर ये नहीं लिख रहा है द क्वोशेंट इज 5 टाइम्स, अगर क्वोशेंट के बारे में रहता ना तो क्वोशेंट लिखते, लेकिन यहाँ पर सिर्फ लिख रहा है एंड 5 टाइम्स द रिमाइंडर, तो डिवाइजर के बारे में ही कह रहा है कि डिवाइजर भी जो है 5 गुना है रिमाइंडर के, लिख दिए। लेकिन यहाँ पे क्या करें ना, if the remainder is 48, अगर रिमाइंडर 48 है, रिमाइंडर के जगह पे 48 लिख देंगे और 5 से गुना कर देंगे तो हमारा डिवाइजर आ जाएगा। डिवाइजर आ गया हमारा 240। पहले जगह भी तो डिवाइजर से रिलेटेड कुछ था ना, तो यहाँ पर से डिवाइजर को पुट कर दिए तो हमारा वहाँ से क्वोशेंट निकल गया। और जब दोस्तों हमारा क्वोशेंट निकल गया, रिमाइंडर दिया हुआ है, डिवाइजर निकल गया, तो डिविडेंड निकालने का बहुत आसान तरीका मैंने थोड़ा देर पहले ही बताया था। Dividend equals to divisor multiply quotient plus remainder.
बताया था ना। तो देखिए इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर वन का सॉल्यूशन होगा। क्वेश्चन नंबर टू भी इसी तरीके से बनेगा। अगर क्वेश्चन नंबर टू को देखें, in a division sum the divisor is five times the remainder. Divisor जो है, अगर क्वेश्चन नंबर टू को बनाएं, क्वेश्चन नंबर टू को बनाएं, क्वेश्चन नंबर टू को, तो यहाँ पर लिखा हुआ है डिवाइजर जो है five times the remainder and the quotient is six times the remainder. जो क्वेश्चन है वो सिक्स टाइम्स द रिमाइंडर है, विच इज सेवेंटी थ्री। सेवेंटी थ्री क्या है? सेवेंटी थ्री हमारा रिमाइंडर है, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन क्या हो जाएगा, सिक्स मल्टीप्लाई सेवेंटी थ्री, सिक्स थ्री जा एट्टीन, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, वन फोर्टी थ्री। तो क्वेश्चन आ गया फोर हंड्रेड थर्टी एट, ठीक है। यहाँ पर से यहाँ पर से फाइव मल्टीप्लाई सेवेंटी थ्री अगर करते हैं तो पाँच तिया पंद्रह, सात पचे पैंतीस, एक छत्तीस, ठीक है। तो यहाँ पर से रिमाइंडर का भी वैल्यू रख दिए तो डिवाइजर आ गया, क्वेश्चन भी आ गया। तो हम डिविडेंड निकालना है, हमें डिविडेंड निकालना है, तो डिविडेंड क्या हो जाएगा हमारा, डिविडेंड हो जाएगा three hundred sixty five multiply four hundred thirty eight plus seventy three. इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा जो है क्या आएगा, थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे फोर हंड्रेड थर्टी एट से तो क्या हो जाएगा, आठ पंचे चालीस, आठ छः अड़तालीस, उनचास पचास इक्यावन बावन, बावन चौबीस पाँच उनतीस पंद्रह अठारह एक उन्नीस, तीन तीन नौ एक दस, पाँच चौके बीस, छः छत्तीस चौके एक सौ चौवालीस, पैंतालीस छियालीस, zero seven eight nine five one. तो यहाँ पर one five nine eight seven zero आएगा, one five nine eight seven zero plus seventy three, यहाँ पर हो जाएगा four three nine nine one five, one nine one five nine nine four three हमारा इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन होगा। देखिए इसको ही बनाने का सेम तरीका था, इसको तो और आसान था, है ना। आसान क्या था ना, देखिए यहाँ पर सब चीज़ लिख दिया है। डिवाइजर जो है five times remainder, divisor five times remainder, quotient six times remainder, quotient six times remainder, remainder भी दे दिया है सेवेंटी थ्री। तो यहाँ पर भी सेवेंटी थ्री पुट करेंगे, यहाँ पर भी सेवेंटी थ्री पुट करेंगे। जब पुट करेंगे तो यहाँ पर से हमारा डिवाइजर, यहाँ पे क्वेश्चन, डिविडेंड निकालने का सेम फार्मूला यहाँ पे पुट करेंगे, आसानी से बन जाएगा और हमारा ये बन भी गया है, ठीक है। हम लोग जो है क्वेश्चन नंबर थ्री को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री इस तरीके से है, when a number is divided by 56 the remainder obtained is 29, what will be the remainder when the number is divisible by 8। Divisible नहीं, डिवाइडेड बाय 8, ठीक है। कहता है एक नंबर है, एक नंबर है, जब इस नंबर को 56 से डिवाइड दिया गया तो रिमाइंडर जो है 29 आ रहा था, ठीक है। उसी तरीके से सेम नंबर को जब 8 से डिवाइड दिया गया तो रिमाइंडर क्या आया, यही हमसे पूछ रहा है। देखिए अगर इसको यहाँ पर क्वेश्चन कुछ आया होगा, क्वेश्चन कुछ आया होगा, अगर इसको हम लोग जो है डिविडेंड का जो कॉन्सेप्ट हम लोगों ने देखा था शुरू में उसके अकॉर्डिंग बनाएं इसको, तो कैसे बनेगा ये, number equals to 56 quotient plus 29। इसी को कहता है कि अगर 8 से इस नंबर को 8 से डिवाइड कर दिया जाए तो इधर भी 8 से डिवाइड होगा, तो ये क्या हो जाएगा, 56 Q divided 8 plus 29 divided by 8, ठीक है। देखिए सबसे पहली बात ना यहाँ पर, यहाँ पर हम लोग ये देखते हैं ना, ये जो चीज़ है ना ये पूरी तरीके से कट जाएगा, सेवन क्यू बचेगा, है ना। ये अगर ये कट जाता है तो यहाँ पर सेवन क्यू बचेगा, तो यहाँ पर हमारा सेवन क्यू आ गया। देखिए इसको जानने का ज़रूरत है नहीं, मेन चीज़ जानना है ये, ये जो 29 को अगर 8 से डिवाइड देते हैं तो क्या होता है, 29 को अगर 8 से डिवाइड देते हैं तो 24 जो है पूरी तरीके से कट जाएगा, बचेगा 5, यही ना 5 बचेगा, तो रिमाइंडर क्या आ जाएगा यहाँ पर 5। यही कॉन्सेप्ट यहाँ पर हम लोग यहाँ पर लगाने वाले हैं। कॉन्सेप्ट क्या है ना, देखिए इसको हम लोग दूसरे तरीके से लिखेंगे। क्या लिखेंगे, देखिए एक नंबर था एन, बेचारों को 56 से डिवाइड दिए तो रिमाइंडर 29 आ गया, रिमाइंडर हमारा 29 आ गया। उसी तरीके से सेम नंबर को 8 से डिवाइड दिए तो हमारा रिमाइंडर क्या आएगा। देखिए जब इस तरीके का क्वेश्चन रहे, ऊपर में जो चीज़ दिया हुआ है नीचे भी वही चीज़ है, यहाँ पर जो 56 है, यहाँ पर जो 8 है, इसका जो नंबर से डिवाइड दिया जा रहा है, इसको जिस नंबर से डिवाइड दिया जा रहा है, इसके बीच में कुछ रिलेशन है। क्या रिलेशन है, 56 का, 56 का नीचे जो 8 है ना वो फैक्टर है। देखिए तो यहाँ पर पकड़ने वाली बात क्या है ना, जब कोई ऐसा नंबर को किसी ऐसे नंबर से डिवाइड दिया जा रहा है, फिर बाद में क्या कहता है ना कि उस सेम नंबर को सेम नंबर के फैक्टर से डिवाइड दिया जा रहा है। क्या सेम नंबर को सेम नंबर रखा गया, सेम नंबर के फैक्टर से दूसरे टाइम डिवाइड दिया जा रहा है, तो रिमाइंडर क्या होगा। देखिए रिमाइंडर होगा सेम, जो यहाँ पर रिमाइंडर है यहाँ पर भी वही रिमाइंडर होगा, लेकिन यहाँ पर एक यहाँ पर एक कंडीशन क्या है ना, यहाँ पर 56 था तो रिमाइंडर 29 था। ऐसा कभी आप लोगों ने देखा है, अगर हम लोग 4 से किसी नंबर को डिवाइड देते हैं रिमाइंडर मेरा 5 बच जाता है, ऐसा कभी होता है? नहीं ना होता है। तो यहाँ पर रिमाइंडर 29 ना होगा। क्यों 29 क्यों ना होगा? क्योंकि 8 से इसको डिवाइड देंगे 29 को तो क्या हो जाएगा यहाँ पर 24 प्लस फाइव बाय एट बोला जाए तो 24 तो बेचारा खत्म हो जाएगा, तो रिमाइंडर क्या बच जाएगा यहाँ पर 5 बच जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर छोटा सा कॉन्सेप्ट यही है कि अगर ये जो डिनोमिनेटर वाला नंबर है, यहाँ डिनोमिनेटर, इसको डिनोमिनेटर कहना नहीं है, जो नंबर से डिवाइड दे रहे हैं वो है, ये भी दो जो नंबर से डिवाइड दे रहे हैं वो, दोनों के बीच में कुछ रिलेशन होगा, तो जो रिमाइंडर होगा ना, रिमाइंडर सेम होगा, बस दूसरा नंबर को देखेंगे कि दूसरा नंबर से ये छोटा होना चाहिए, अगर बड़ा होगा तो फिर दूसरा नंबर से इसको डिवाइड देंगे, जो रिमाइंडर बचेगा वही रिमाइंडर लास्ट फाइनल आंसर हो जाएगा। देखिए अगर क्वेश्चन को कुछ इसी तरीके से हम लोग और एक यहीं पर इसी में जो है थोड़ा सा चेंज करते हैं, क्या करते हैं चेंज ना, when a number is divided by 77, ठीक है, और the remainder obtained is 42, ठीक है, 42, what will be the remainder when the number is divided by, यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं, कुछ भी क्या, 7 11। अभी एक चीज़ और जानना है इसमें, जानना क्या, अगर यहाँ पर 11 होता है या फिर 7 होता है, दोनों में से दोनों क्या होगा, अगर हम दोनों को चेक करेंगे, ठीक है, दोनों को 7 का भी चेक करेंगे और 11 का भी चेक करेंगे, ठीक है, 7 और 11 दोनों चेक करेंगे। हम लोग कंडीशन 1 लेते हैं, अगर 7 होता, अगर यहाँ पर सिर्फ 7 से डिवाइड होता तो क्या होता, देखिए एक नंबर था एन जिसको कि 77 से डिवाइड किए तो रिमाइंडर 42 बच गया। अगर उसी नंबर को 7 से डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर क्या बचता, चेक करेंगे इस दोनों के बीच में क्या रिलेशन है, दोनों के बीच में चच्चा भतीजा का रिलेशन है, बोले तो फैक्टर का रिलेशन है, तो मतलब यहाँ पर जो रिमाइंडर बचेगा यहाँ पर भी रिमाइंडर वही बचेगा, तो यहाँ पर रिमाइंडर क्या हो जाएगा 42, लेकिन ये 42 जो है 7 से ज़्यादा है। दूसरी चीज़ क्या ना, 7 का टेबल में 42 पूरी बार में पूरे पूरे कट जाता है, तो यहाँ पर रिमाइंडर क्या बच रहा है 0, तो आंसर क्या हो जाएगा 0। ठीक है, वही अगर हम लोग यहाँ 11 की बात करें, यहाँ पर अगर 11 डाल देते हैं तो यहाँ पर एन बाय अलेवन, उस नंबर को 77 से डिवाइड दिया जाता तो 42 बच रहा था, उसी तरीके से उस नंबर को 11 से डिवाइड दिया जाएगा, 77 और 11 में फिर रिलेशन है, इसका ये फैक्टर है, तो रिमाइंडर भी यहाँ पे 42 ही होता, लेकिन यहाँ पर देख रहे हैं 11 है, तो 11 से इसको डिवाइड देंगे तो 33 ही कटेगा, 33 ही कटेगा तो बच जाएगा 9, तो ये जो 9 बचेगा यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, अगर 11 से डिविजिबल होगा तब।
देखिए जब यहाँ पर ऐसा नंबर है, उसका यहाँ पर फैक्टर दिया हुआ है, इसका यहाँ पर फैक्टर दिया हुआ था, तब तो ठीक बात है। वही अगर नौ रहता यहाँ पर, नॉन फैक्टर नंबर रहता, अगर यहाँ पे दो रहता या फिर नौ रहता या फिर या फिर बारह रहता, पाँच रहता, ऐसा कोई भी नंबर रहता तो हम लोग इसको क्या करते हैं। देखिए यहाँ पर इसको पहले हम लोग एक्सप्लेन करते हैं, कैसे एक्सप्लेन करते हैं। देखिए कोई एक उठा लेते हैं, कोई एक उठा लेते हैं। अगर एक नंबर था एन, हम लोग उसको सतहत्तर से डिवाइड दिए तो रिमाइंडर मेरा जो है फोर्टी टू आ गया, क्वेश्चन कुछ रहा होगा। इसको अगले हम लोग डिविडेंड के टर्म में लिखे तो कैसे लिखते हैं, n equals to seventy seven Q plus forty two. Same number को अगर फाइव से डिवाइड देते हैं, हम फाइव से डिवाइड दे देते हैं, फाइव से डिवाइड दे देते हैं, यहाँ पर भी फाइव से, तो हमारा यहाँ पे seventy seven Q divided five plus forty two divided five. हम लोग आंख मूंद करके अगर यहाँ पर forty two divided five remainder two two लिख के छोड़ देते हैं तो हमारा ये गलत हो जाएगा। गलत क्यों हो जाएगा ना भाई साहब, हम लोगों ने पहले देखा था ये जो है पूरी तरीके से कट रहा था, अब यहाँ पर कट रहा है क्या? क्वेश्चन क्या है पता है क्या? क्वेश्चन क्या है पता है क्या? क्वेश्चन क्या है नहीं पता है। दूसरी बात सेवेंटी सेवन डिवाइडेड बाय फाइव कर रहे थे, ये पूरी तरीके से नहीं कट रहा है, और जब पूरी तरीके से नहीं कट रहा है तो क्या पता यहाँ पर भी रिमाइंडर बच रहा हो, है ना। यहाँ पर तो रिमाइंडर बच गया, लेकिन यहाँ पर भी तो रिमाइंडर बच रहा होगा ना, तो यहाँ पर जो रिमाइंडर बच रहा है हम लोगों को तो पता नहीं है। तो जब ऐसा क्वेश्चन रहता है जहाँ पर कि ये नंबर को इस नंबर से कोई रिलेशन नहीं मिल रहा होता है, तो इस ये जो है ना सॉल्यूशन नॉट पॉसिबल होता है, ठीक है। इस तरीके का क्वेश्चन में सॉल्यूशन जो है नॉट पॉसिबल होता है अगर रिमाइंडर खोजने के लिए कहा जाता है तो, ठीक है। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन जो है पिछले क्वेश्चन के जैसा ही है। When a number is divided by 357, एक नंबर है उसको 357 से डिवाइड दिया गया तो रिमाइंडर क्या बच रहा है 35। सेम नंबर को जब हम लोग 17 से डिवाइड देते हैं तो रिमाइंडर क्या बचेगा। इस दोनों नंबर के बीच में हम लोग रिलेशन चेक करते हैं। रिलेशन क्या कहता है कि सत्रह को अगर इसे डिवाइड करते हैं तो पूरी तरीके से कट जाता है। तो यहाँ से हम लोगों को पता चल गया कि ये जो है इसका फैक्टर है, फैक्टर है। जब नंबर फैक्टर होता है तो रिमाइंडर भी सेम आता है, लेकिन रिमाइंडर के टर्म में यहाँ पे देख रहे हैं पैंतीस है, ये सत्रह है, सत्रह को पैंतीस से डिवाइड देंगे तो रिमाइंडर पैंतीस नहीं आएगा। तो यहाँ रिमाइंडर क्या आएगा हमारा, रिमाइंडर एक आएगा, सत्रह दूनी चौंतीस प्लस एक पैंतीस, तो हमारा रिमाइंडर यही होगा, ठीक है। और इस क्वेश्चन का आंसर भी वन ही होगा। तो दोस्तों इस तरीके से हम लोगों ने आज जो है divisibility rule के अंतर्गत जो है कुछ क्वेश्चंस को देखा जो कि एग्जाम में प्राय पूछे जाते हैं, और हम लोग जो है इस क्वेश्चंस को देखने के बाद जो है कुछ सीखे। क्या सीखे ना, डिविडेंड, डिवाइजर, क्वेश्चन और रिमाइंडर से रिलेटेड कॉन्सेप्ट के बारे में जाने, ठीक है। दोस्तों यह थी हमारी आज की एक छोटी सी वीडियो जिसमें मैंने आप सभी को जो भी बताया, उम्मीद करता हूँ आप सभी को समझ में आया होगा। दोस्तों अगर हमारा वीडियो जो है, ये जो वीडियो मैंने आपको अभी अभी जो आप वीडियो देख रहे हो, अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें। और हाँ दोस्तों, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमसे मिलने वाली नोटिफिकेशन जो है, नोटिफिकेशन मिलेगी कैसे, बेल आइकन तो दबाना पड़ेगा ना, तो बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हमसे मिलने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे आप तक। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।